राहू से पीडित व्यक्ति के नेचर में क्या चिंजिस साजाते हैं और साथ ही अशुब राहू आपको किस तह से बीमार कर सकता है अब आपके लिए ये चानते हैं पंडिजी बताएं देखिए राहू से पीडित व्यक्ति गैर कानूनी गत्मिधियां कर सकता है राहू असुफल देता है तो घर में दीमक लगती है बुरी आदतों की लत्भी राहू के कारण ही लगती है मैंने पहले ही बता दिया कि अगर कोई ब्यक्ति किसी नसे का एडिक्ट है या दवाईयों को खा कर नसा करता है या अपने हाथ में इंजेक्शन लगाता है या बहुत खतरनाक नसा करता है तो निश्चित है कि उसका राहू खराब हो का राहू के खराब होने के कारण ही इस जलती बीमार रहता है लेकिन बीमारी का आसानी से पता नहीं चल पाता है और दवाओं का असर भी रोगी के ऊपर जल्दी नहीं होता है अगर इसके लिए राहू की सांती करा ली जाए और राहू के लिए 7 अनाज 1 किलो और 1 कंबल ये सनिवार को किसी जरुतमंद को दान कर द मिलती है इसमें कोई दो राय नहीं है जै माविन निवासनी दर्शन 24 यूट्यूब चैनल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें